Hello students, today I am going to explain you chapter third of your textbook name Metal and Non-metal. Okay, तो हमने हमारे प्रीवियस चैप्टर में एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा हुआ है, बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है ना। तो ये जो एलिमेंट्स को हमने उनकी प्रॉपर्टी के हिसाब से Metals and Non-metals में क्लासिफाइड कर दिया। ओके, तो अभी हम पढ़ेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स। तो हम फर्स्ट प्रॉपर्टी देखेंगे, हम डेली मेटल का यूज़ करते हैं, ठीक है ना, जो है iron, copper, aluminium, magnesium, sodium, lead, zinc ना, ये सभी मेटल है और जो आसानी से अवेलेबल हो जाती है। ओके, तो हम सबसे फर्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं कि जितनी भी मेटल्स होती है वो कैसी होती है। तो अगर वो उनकी प्योर स्टेट में है, है ना, प्योर स्टेट मीन्स उनमें कोई, अ, मिक्सचर ना हो, कोई मिलावट ना हो, तो उनकी जो सरफेस होती है वो कैसी होती है, शाइनिंग सरफेस। कैसे, इसको हमने इस एक्टिविटी 3.1 के थ्रू देख सकते हैं हम कि हमने ये सैंपल लिए हुए हैं आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ठीक है। और फिर क्या किया हमने, इनको, इनकी जो सरफेस है उनको रब किया सैंड पेपर से, और फिर उनकी, अ, अपीयरेंस मतलब उनको वापस से हमने ऑब्जर्व किया, देखा और क्या हमको लगा। तो हमको क्या दिखता है कि जितनी भी प्रो-, मेटल्स होती है वो कैसी होती है, हाँ, लश्चर होती है, मतलब उनमें चमक होती है, शाइनिंग होती है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। अब से, अ, सेकंड प्रॉपर्टी के लिए भी हमको एक एक्टिविटी को देखना होगा। हमने एक छोटा सा पीस लिया हुआ iron, copper, aluminium and magnesium, किसी का भी हम ले सकते हैं, ठीक है। और फिर हम उसको क्या करेंगे, शार्प नाइफ से उसको कट करेंगे। तो, अ, कट करेंगे, ठीक है। तो क्या देखेंगे हम कि क्या वो, अ, उनको हम काट पा रहे हैं या नहीं काट पा रहे हैं, ठीक है ना। तो क्या लगता है आपको, क्या हम उनको, अ, काट पा रहे हैं? तो हम उसको कट नहीं कर सकते। तो जो सेकंड प्रॉपर्टी हो गई मेटल की, वो क्या हो गई कि जितनी भी मेटल्स होती है वो जनरली कैसी होती है, हार्ड होती है, ठीक है ना। हम उसको काट नहीं सकते। एक केवल, अ, मैं आपको बता देती हूँ कि सोडियम एक ऐसी मेटल है जिसको हम काट सकते हैं, ठीक है ना। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम देखते हैं एक्टिविटी 3.3 के जरिए। तो दो प्रॉपर्टी हमने समझ ली। फर्स्ट क्या होती है, मेटल इज लशरस, है ना। सेकेंड मेटल इज हार्ड, ठीक है। थर्ड प्रॉपर्टी है कि some metals can be beaten into thin sheets, this property is called, called malleability. मतलब कुछ मेटल्स जो होती है जब हम उनको बीट करते हैं, पीटते हैं, तो वो थिन शीट में चेंज हो जाती है, ठीक है ना। आयरन है, आप गोल्ड है, सिल्वर है, किसी को भी लेंगे तो अगर आप उसको हैमर से, अ, बीट करेंगे तो क्या हो जाएगी, वो थिन शीट में चेंज हो जाएगी। तो ये जो प्रॉपर्टी होती है इसको क्या बोला जाता है, मेलिएबिलिटी। तो मेटल में एक और प्रॉपर्टी होती है कि जो ऑल मेटल्स आर मेलिएबल, मतलब उनको हम थिन शीट में चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी तो आपने देखा होगा बहुत सारे मेटल्स के वायर बने हुए होते हैं हमारी डेली लाइफ में, लाइक एल्यूमिनियम है ना, कॉपर। अधिकतर जो हमारे घर में भी वायर यूज़ होता है वो कौन सा होता है, कॉपर का वायर होता है अंदर। तो ये फोर्थ प्रॉपर्टीज़ है मेटल की, फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ठीक है ना। The ability of metal to be drawn into thin wires is called ductility. तो क्या होता है, जो मेटल्स होती है जब हम उनको, उनमें ऐसी एबिलिटी होती है कि वो ड्रॉन हो जाते थिन वायर में, एक पतले वायर में चेंज हो जाते, बदल जाते, तो वो वाली प्रॉपर्टी क्या कहलाती है उनकी, डक्टिलिटी, डक्टिलिटी होती है ना। और आपको एक बात और बता देती हूँ मैं कि गोल्ड जो होती है सबसे डक्टाइल मेटल होती है, क्योंकि हम इसका टू टू किलोमीटर लेंथ तक वायर बना सकते हैं। कितना, वन ग्राम ऑफ गोल्ड का। तो आप सोच सकते हैं कि गोल्ड जो होती है कितनी डक्टाइल होती है। ओके, तो you can sorry you get it. Fourth property, all metals are, all metals या जो भी मेटल्स है उनमें डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, जितनी भी मेटल्स होती है वो क्या होती है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट। देखो यहाँ पर एक एक्टिविटी इन्होंने दिया हुआ है ना, एक एल्यूमिनियम या कॉपर का वायर लिया हुआ है, उस वायर को एक स्टैंड पे लगा देते हैं, क्लैंप कर देते हैं, यहाँ आप फिगर में देखते चलें, ठीक है। और वहाँ पर एक फिक्स पिन में फिक्स कर देते हैं उसका एंड, और उसके बाद वैक्स का यूज़ करते हैं। Heat the wire with a spirit lamp, उस वायर को हम किससे, स्पिरिट लैम्प से हीट करने लगते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि थोड़ी देर बाद हम क्या देखेंगे कि जो वो वायर है वो क्या हो जाएगा, क्या होने लगेगा, वायर वायर धीरे धीरे मेल्ट होने लगेगा, ठीक है ना। मेटल वायर जो होता है वो धीरे धीरे मेल्ट होने लगेगा पूरी तरह से। तो ये जो एक्टिविटी इसमें बताया कि मेटल्स जो होती है गुड कंडक्टर ऑफ हीट होती है, उनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है ना। वो पिघलने लगती है पर हाई मेल्टिंग पॉइंट पे, बहुत ज़्यादा हाई होने के बाद वो मेल्ट होती है। तो गुड कंडक्टर भी है और मेल्टिंग पॉइंट भी मेटल्स का, मेटल का हाई होता है। तो ये दो प्रॉपर्टीज़ इस एक्टिविटी के थ्रू हमने देख ली है। ओके, अब हम एक्टिविटी 3.6 में देखेंगे। एक इलेक्ट्रिक वायर हमने लिया हुआ है, सर्किट लिया हुआ है, जैसा इस फिगर में हमको दिखाई दे रहा है। ओके, फिर क्या होता है, हमने हाँ आपने अपने घरों में देखा हुआ होगा पीवीसी लगा हुआ होता है, हमारे जितने भी वायर होते हैं उसके ऊपर एक प्लास्टिक रबर लाइक मटेरियल दिखता है, जिसको क्या बोला जाता है, कोट कोटिंग होता है, उसके ऊपर लगा हुआ होता है पीवीसी, है ना, पॉलीविनाइल क्लोराइड बोला जाता है। तो वो मटेरियल उसके ऊपर लगा हुआ होता है, ठीक है ना। क्यों तो ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जो अगर वायर जो होता है वो कैसा होता है? Good conductor good conductor of electricity. जितनी भी मेटल्स होती है वो गुड कंडक्टर होती है इलेक्ट्रिसिटी, मतलब उसमें से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है। तो उस इलेक्ट्रिसिटी को से हमको अपने आप को बचाने के लिए हम उस वायर से उसको कोटेड किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि good good conductor of electricity होती है जितनी भी मेटल्स होती है, ये फिगर के ज़रिए देख सकते हैं। और एक और प्रॉपर्टीज़ में होती है कि मेटल्स को जब हम, मेटल्स जितनी भी होती है वो क्या साउंड प्रोड्यूस करती है, ठीक है ना। जब हम उनको किसी सरफेस पे रखकर उस मेटल को अगर हम किसी और चीज़ से उसको बीट करें तो एक साउंड निकलता है, है ना। तो उसको क्या बोला जाता है? सोनोरस, ठीक है। तो जितनी भी मेटल्स होती है वो सोनोरस प्रॉपर्टी वाली होती है, मतलब एक साउंड को क्रिएट करती है, ठीक है ना। इसीलिए आप देख सकते हैं एग्जाम्पल कि जो बैल होती है हमारी वो मेटल की बनी हुई होती है, कौन सी मेटल की, और इसीलिए बैल का यूज़ किया जाता है वहाँ पर ताकि एक साउंड निकलता है, ठीक है ना। हम नॉन मेटल्स का यूज़ वहाँ पर नहीं करते हैं। अब हम हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी पर आते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी हमने मेटल्स की पढ़ ली, ठीक है ना। फर्स्ट तो आप इसको अपनी रफ कॉपी में नोट भी करते चले, जो जो मैं बता रही हूँ कितनी प्रॉपर्टीज़ हो गई। अब हम नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखेंगे। तो in the previous class you have learn there three are very few non metals of compared और to metals. Some of the example of non metals are carbon, sulphur, iodine, oxygen, hydrogen. मतलब कुछ ही नॉन मेटल हमने मेटल के कंपैरिजन में ली हुई है, जैसे carbon, sulphur, iodine, oxygen, hydrogen, ये सभी नॉन मेटल्स है, ठीक है। हाँ, और जितनी भी नॉन मेटल्स होती है, अधिक मेटल्स क्या होती है, अधिकतर सॉलिड्स होती है, ठीक है। सॉलिड भी और नॉन मेटल्स जो होती है वो सॉलिड, गैस और लिक्विड भी होती है, जैसे ब्रोमीन को छोड़कर लिक्विड स्टेट में भी पाई जाती है, ठीक है। तो इनकी भी आ, क्या फिजिकल प्रॉपर्टी जो होती है मेटल की तरह सेम होती है, तो इसको हम देखेंगे। एक्टिविटी थ्री पॉइंट सेवन में बताया हुआ है, collect samples of carbon. Carbon के कुछ सैंपल्स हमने लिए, कार्बन, सल्फर या आयोडीन किसी का भी ले सकते हैं। और फिर जो प्रॉपर्टी हमने जो जो हमें देखना है उसको हम इस टेबल के थ्रू देखेंगे, ठीक है। उसका सिंबल लिखेंगे पहले, फिर type of surface, hardness, malleability, ये सारा हमें उसको करके देखना है। तो अब ये जब इस टेबल के थ्रू जब हम सारा ये करके देखेंगे जितना भी हमको बताया हुआ है, तो on the basis of observation, तो क्या हमको क्या ऑब्जर्व करते हैं, क्या क्या फिजिकल प्रॉपर्टीज निकल के आती है नॉन मेटल की। All metals except mercury exist as solid at room temperature. तो मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो दोनों की प्रॉपर्टी हमें दिखाई जा रही है। तो जितनी भी मेटल्स होती है मर्क्यूरी को छोड़कर सभी सॉलिड होती है ना। मर्क्यूरी जो होती है वो कैसी होती है, लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर पर, ठीक है। अब हम सेकंड प्रॉपर्टी देखें।
और भी आगे इन्होंने बात किया है कि बट गैलियम एंड सीजियम जो होती है वेरी लो मेल्टिंग पॉइंट होता है है ना। मेटल्स है लेकिन उनका हमने मेटल्स का पढ़ा था कि हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है लेकिन उनका लो होता है, मतलब ये कुछ आ, उसमें अपवाद निकल कर आ रहे हैं जो उनके थ्रू नहीं हो पा रहा है, जितनी प्रॉपर्टीज है तो पॉसिबल नहीं सभी में हो, कुछ चीज़ें ऐसी है जो मेटल है बट उनमें ये प्रॉपर्टीज़ नहीं आ रही है। सेकेंड हम पॉइंट देखें इसका, iodine is non metal but it is lustrous. Iodine जो होता है नॉन मेटल है और नॉन मेटल की प्रॉपर्टी मेटल के बिल्कुल अपोजिट होती है। ओके, तो ये क्या होती है, आयोडीन नॉन मेटल है लेकिन लशरस होती है, उसमें चमक होती है। Carbon is non metal that exist in different forms, each forms is called an allotrope. Diamond है, an allotrope of carbon is the hardest natural. देखो हमने मेटल के बारे में पढ़ा हुआ कि मेटल जितनी होती है हार्ड हार्ड होती है, लेकिन यहाँ कार्बन नॉन मेटल है और उसका एक अल्ट्रोटोप होता है, कार्बन के थ्री अल्ट्रोटोप्स, दो अल्ट्रोटोप्स है, ठीक है ना, डायमंड एंड ग्रेफाइट। तो डायमंड जो होता है वो बहुत हार्ड होता है, सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस अगर हम बात करें तो डायमंड होता है और उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत हाई होता है। तो ये नॉन मेटल है और इसके अलावा जो ग्रेफाइट जो होता है वो भी कार्बन का एक एल्ट्रोटोप है और जिसका कि वो जो कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जबकि हमने नॉन मेटल्स के बारे में क्या पढ़ा है कि वो बैड कंडक्टर होती है, बिल्कुल मेटल के अपोजिट इनकी प्रॉपर्टी है। ओके, अगर मेटल गुड कंडक्टर है तो नॉन मेटल्स बैड कंडक्टर होती है, मेटल के हाई मेल्टिंग पॉइंट होते हैं तो नॉन मेटल के लो मेल्टिंग पॉइंट होते हैं। तो कुछ ये अपवाद है जो मैं आपको बता रही हूँ। अब हम फोर्थ पॉइंट की देखें कि एल्कलीज मेटल्स, ठीक है, लिथियम सोडियम एल्कली हमने बेस एसिड वाले चैप्टर में पढ़ा हुआ है, एल्कली क्या होते हैं। तो ये क्या होते हैं, soft are so soft and they can be cut with knife, they have low densities and low melting points. तो जितनी भी मेटल्स है हमने मेटल्स का पढ़ा है कि ये नाइफ से कट नहीं हो पाती, लेकिन ये नाइफ से इसको हम काट सकते हैं, जबकि ये मेटल है और इनकी डेंसिटी भी लो होती है और लो मेल्टिंग पॉइंट होता है। तो कुछ ये चीज़ें हैं जो मेटल्स और नॉन मेटल्स पर लागू नहीं हो रही, तो ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। Elements can be more clearly classified as metals and non metals on the basis of their chemical properties. अब एलिमेंट्स को अगर हमको और ज़्यादा क्लेरिफाई करना है, ठीक है, उनके तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ पर हम क्लेरिफाई करेंगे, तो जो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। Okay students, bye.